नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी गस्ताओगत करता हूँ अगे बढ़ाते हुए अगले टॉपिक पर बात करेंगे जिसका नाम है बच्चन सिंग वर्सेद श्टेट ऑफ पंजाब 1980 जो कि हमारे देना चाहिए अगर कोई special reason है या special कोई case है उसमें यह बोला गया कि जो इंडिया है कापी diversity है यहाँ पर तरह तरह के लोग हैं और कुछ लोगों के पास education है कुछ पास नहीं सबकी morality अलग-अलग है तो उस basis पे कुछ special reason पे हम फांसी की सजा सुना सकते हैं देट penalty दे सकते हैं 14 साल जब जेल का पूरा उनका पूरा हो गया सजा पूरी हो गई तो वो जेल से बाहर निकले उसके बाद वो अपने कजन भाई के हां रुकने गए और बट उनकी जो वाईफ और जो बच्चे थे उन्होंने इस चीज का विरोध किया अब उनकी मांसीक हलत नहीं सही थी बारा मतलब कि डिश्टिक कोड जो होती है फिर उनके वकील है हाई कोड में अपील किया हाई कोड ने मना कर दिया कि आपको सजा आपकी खतम नहीं कर जाकती जो पांसीक सजा सुनाई गई है वो आपकी नहीं खतम कर सकते हम उसके बाद इन्होंने सुप्रिम कोड में यही अपील फाइल की जानते हैं क्या केस चला था बेसिकली सुप्रिम कोड में जब केस गया तो वहाँ पे कोशन यह उठा कि क्या डेट पेनालिटी जो पांसीक सजा है वो सामिधानिक तरीके से सही है कि नहीं है इसमें जो इन्होंने बाते रखी इन्होंने कहा कि इनके वकील लें कि आर्टिकल 19 जो है वो हमको right to freedom expression speech देता है कि हम कहीं भी जा सकते हैं कहीं भी बोल सकते हैं बट अगर आप फांसी दे देंगे तो यह सारी freedom इनकी छिंड जाएगी ठीक है साथी साथ आर्टिकल 21 में भी right to life and liberty है तो यह भी इनका हनन हो जागा अगर इनकी मृत्तियों कर दे दी जाएगी इनको या फांसी दे दी जाएगी तो Supreme Court ने यह बोला कि भया ऐसे तो आप दूसरे का fundamental right violate कर देंगे और अपना fundamental right बचाने आएंगे तो यह तो कोई बात नहीं हुई क्योंकि Article 19 में आपको absolute right नहीं दिया गया है उसमें कुछ limitation भी है मतलब कि आपको भी दियान देना होगा अपना fundamental right यूज करते हुए आपको ये भी दियान देना है कि दूसरे का fundamental right violate नहीं होना चाहिए और ये भी question उठा क्या Supreme Court हर murder case पे या जो extreme murder case पे ये सुनवाई कर सकती है कि फांसी के सजा किसको देनी चाहिए और कितनी क्या सजा होनी चाहिए ठीक है सुपरिम court management ये आया कि हम rarest of rare case में death penalty दे सकते हैं मतलब फांसी के सजा दे सकते हैं बट उसके साथ उन्हेंने कुछ guideline भी दी कि जो case है वो बहुत ज़्यादा extreme होना चाहिए special होना चाहिए और साथी साथ हमें जो अपरात किया है उसके circumstances को भी देखने हैं कि उसकी circumstances क्या थे सबको analysis करके ही हमको उस फांसी को सजा को सुनाना है और कम से कम इसका use करना है फांसी की जो सजा है सुपरिम court ने ये भी बोला कि जब आप कोई किसी अपराधी को सजा देंगे अगर उस अपराध की सजा life imprisonment काफी नहीं है आपको लगता है अगर उमर कैद सजा काफी नहीं है तो उस case में भी आप death penalty दे सकते हैं और इसका proper analysis करके आपको देना होगा बट अब इसका question ये उठा है कि इसका impact क्या पड़ा कि जो सुपरिम court ने बहुत है कि कम से कम use करना है इसका वो कहीं न कहीं contradict हुआ कैसे कि जैसे ही ये law जो है इसको थोड़ा सा rarest of rare का मिला एक तो सबसे बड़ा इसका drawback ये था कि rarest of rare का जो इनने doctrine रखा था उसका कोई criteria नहीं रखा था ये काफी broad term है कि आप किस basis पे rarest of rare को consider करेंगे सबका अपना अपना एक understanding अलग है हर judges की अपनी understanding अलग है हर person की अपनी understanding अलग है तो कम से कम इसकी criteria तो कुछ रखनी चाहिए थी कि कि किस case में आप रख सकते हैं ठीक है अब जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि आए दिन कुछ ना कुछ cases में death penalty grant की जा रही है और laws भी बहुत सारे parliament के दोड़ा बनाये जा रहे है death penalty को लेकर वो तो अपने कहीं ने कहीं political career को promote करने के लिए आपने political आप कह सकते हैं advantage को gain करने के दिए वो इस तरह के प्रवधान ला सकते हैं अब जैसे के हम लोग एक्जेंपल लिस्ट रखते हैं कि एक act है SCST prevention of atrocity act 1989 इस act के तहत ये बोला गया है कि कोई percent अगर कुछ false evidence court में रखता है और जिसके कारण एक innocent percent को सजा हो जाती है और वो अगर SCST से belong करता है तो उस case में ज आप भी ज्यादा rigorous state law हो गया तो इस तरह की चीजों पर हमें करना होगा और proper criteria रखनी होगी हर एक चीज की देन हम ensure कर पाएंगे कि justice हो रहा है अब हमें example और लेंगे जैसे कि Indian Arm Act 1959 है इसमें क्या था कि अगर कोई percent किसी तरह का weapon बेच रहा है बंदूग बेच रहा है कि जो illegal है जैसे माल लीजे कि एक person ने आपको बंदूग दी आपको transfer किया और आप जाके murder कराते हैं तो उस case में जिसने आपको बंदूग बेची या दिया था उसको भी fancy की सजा होती ये case था तो इतों copy extreme हो गया 2012 में Supreme Court को ये चीज realize हुई और उन्होंने उसके बाद इसको unconstitutional कहा और इसको रद करते हैं वो बोला कि नहीं इस case में आप ऐसे नहीं कर सकते हैं कि कोई person अगर transfer किया सजा जरूर होगी बट सजा होगी सिर्फ किसी को बंदूग देने के कारेंट सिर्फ उसको मौत की सजा नहीं सुना दी जाएगी तो ये पूरी तरीके से रद किया गया कि इ नहीं सुना सकते हैं अब बात यह होती है इस कैसे हो सकते हैं इसकी criteria तो रखी नहीं पर तब ले सकते हैं जैसे कि आपका box store act है उसके अंदर यह कि कोई भी अगर लड़की minor है जो 12 साल से कम age की है और उसके साथ अगर rape होता है तो उस case में death penalty दे सकते हैं यह हमारे Parliament नहीं प आपका